हलो एंड वेल्कम टू ठैली टाकीज दोस्तो बिग बॉस सीजन सोला के घर के अंदर प्रयंका चाहर चौधरी बनी सुभे सुभे एंजल जी हाँ प्रयंका ने सुलचाया सुभे सुभे घर का बड़ा मुद्दा इतना बड़ा मुद्दा कि अब्दू ने भी ठोका प्रयंक को सलाम मान गया कि प्रयंका है घर की पीस में कर यानि की घर की एंजल बोले तो शांती दूद क्या कुछ हुआ है चलिए हम आपको बताएंगे पूरे की पूरी खबर इस रिपोर्ट में टेली टॉकीज की लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपनी चानल को सब्सक्राइ जरूर करने और बेल आइकन को दबा दें बिगबा सीजन सोला के घर के अंदर सुभे सुभे गायब हुआ मक्खन यानि की बटर जिसके बाद निम्रित ने शिव से लिए पंगे और कहा कि शिव लगता है तूने ही गायब किया है बटर को हाला कि प्रयंका ने ये भी कहा कि नहीं शिव ने नहीं शालीन ने किया हो सकता है जिसके बाद शक की सुई टीना पर भी गई कि टीना को भी मक्खन पसंद है उसके बाद अर्चना पर भी गई कि अर्चना भी इस तरह से चीजों को छुपा जरूर लेती है लेकिन फिर एक बड़ा कदम उठाया प्रयंका ने प्रयंका ने कहा तुम सब छोड़ो अब मैं ही देखती हूं कि आखिर ये मुद्दा है तो क्या है जिसके बाद प्रयंका उठकर जाती है गार्डन एरिया से किचन एरिया में और वहाँ पर जाकर ढूनती है मक्खन को हैरान हो जाती है प्रयंका ये देखकर कि मक्खन तो वही मसालों के बीच में रखा हुआ था जिसके बाद प्रयांका आकर ये बोलती है कि तुम लोग तो कमाल करते हो सौट आउट हो गया है इशू मक्खन वही मसालों के बीच में रखा था और तुम लोगों को नहीं दिखा क्योंकि तुम लोग अपने काम को इतनी जलदी-जलदी करते हो किचन में कि ध्यान से देखते ही नहीं हो और लो इस मक्खन के पीछे जो कि किचन में ही रखा हुआ था सुबह इतना बवाल हो गया और सब परशक की सुई गई है और कोई बड़ी बात भी नहीं है इस घर के अंदर हम सब एक दूसरे के लिए इतना नेगेटिव सोचने लगे हैं कि अब तो एक दूसरे को गलत सोचना बहुत आम सी बात हो गई है जबकि सामने वाला गलत हो या ना हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता जिसके बाद को भी प्रयंका बताती है कि अब्दू बटर मिल गया उसके बाद अब्दू कहता है थैंक यू सो मच प्रयंका तुम्हारी वजह से आज एक बहुत बड़ा मुद्दा शान्त हो गया अब्दू इसी के साथ साथ प्रयंका को सलाम मारते वे भी थांक्स बोलता है प्रयंका भी खुशी से जूमने लगती है वेल दोस्तों आप क्या कहेंगे हमें कमेंट्स में जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप नभूलें